Hello viewers, welcome to our channel the Indian explainer. दोस्तों, आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, ये मूवी हाल ही में ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हुई है। ये एक action adventure drama thriller movie है, जिसका नाम है Kantara. इस मूवी को आईएमडीबी पर 8.4 आउट ऑफ 10 का शानदार रेटिंग मिला है। साथ ही 95% गूगल यूजर ने इस मूवी को पसंद भी किया है। मूवी बहुत ही अच्छी होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और साथ ही अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए ऐसी और मजेदार मूवीज देखने के लिए। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो मूवी की कहानी सन 1847 से शुरू होती है, जहां हम देखते हैं कि उस टाइम पर दक्षिण कन्नड़ा में एक राजा थे जिसका साम्राज्य बहुत ही बड़ा था। उनके बीवी बच्चे भी थे और उनकी प्रजा उन्हें बहुत सम्मान भी किया करता था। लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी राजा को मेंटली सुख नहीं मिल रही थी। मतलब कि वो किसी कारण से खुश नहीं थे। वो हमेशा विचलित रहते थे और उन्हें नींद तक भी नहीं आती थी। अब राजा मानसिक शांति की खोज में कई मंदिरों में गए, कई साधुओं से भी मिले, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। फाइनली एक पंडित राजा को बताते हैं कि तुम्हें अकेले एक सफर में जाना होगा और वहाँ वो एक ऐसी शक्ति को खोजे जिसे उन्हें शांति मिल सके। ऐसे में राजा अकेले सफर करने के लिए निकल जाते हैं क्योंकि उन्हें किसी भी मंदिर या गुरु से शांति नहीं मिल रही थी। इसलिए वो फाइनली अब जंगल में जाते हैं और एक दिन उन्हें वहाँ गगरा की आवाज सुनाई देता है। राजा उस आवाज से डरते नहीं है, बल्कि उन्हें लगता है कि ये आवाज उन्हें प्यार से उसके पास पुकार रही है। वो उसके पीछे पीछे जाते हैं और वहाँ उन्हें एक पत्थर दिखाई देता है जिसके सामने राजा अपने हथियार सरेंडर कर देता है। अब वहाँ टेंशन की वजह से राजा को आत्मिक शांति मिलने लगती है और वो इस पत्थर को अपने साथ ले जाने का फैसला लेता है। लेकिन तभी गांव के लोग वहां पर आ जाते हैं और वो राजा से कहते हैं कि आपको यहाँ से जो चाहिए आप ले जाइए, लेकिन आप हमारे देवा पंजुरली को यहाँ से नहीं ले जा सकते हैं। तभी अचानक गांव वालों में एक इंसान के अंदर देवा खुद आ जाते हैं और वो राजा से कहता है कि अगर तुम मुझे अपने साथ ले जाओगे तो इन गांव वालों की रक्षा कौन करेगा? अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथ आऊं तो तुम्हें इन गांव वालों को वहां तक जमीन देना होगा जहां तक मेरी चीख गांव वालों को सुनाई दे। बदले में मैं तुम्हारे साथ आऊंगा जिसे तुम्हारी आत्मिक शांति बरकरार रहेगी थ्रू आउट द जनरेशंस, और मेरे साथ गुलिगा भी आएंगे। लेकिन ध्यान रखना, अगर तुम कुछ गलती करते हो तो मैं तो तुम्हें शायद माफ कर भी दूं, लेकिन गुलिगा तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा।
ये सब सुनकर राजा मान जाते हैं और देवा को अपने साथ लेकर स्थापित कर देते हैं। साथ ही शर्त के हिसाब से गांव वालों को काफी सारे जमीन भी मिल जाते हैं। तब से राजा एक सुखी और संपन्न जीवन जीने लगता है और यहाँ से कहानी अब सन 1970 में शिफ्ट हो जाती है। अब इससे पहले मैं कहानी आपको आगे बताऊं, आपके लिए कर्नाटका के कोस्टल रीजन के कहानी को थोड़ा जानना जरूरी है। यहाँ मैं आप लोगों को डिटेल में तो नहीं बताऊंगा क्योंकि इसके लिए तो एक लंबी वीडियो बनानी पड़ेगी, लेकिन फॉर now आप लोग बेसिक्स ही जान लीजिए। दरअसल पूर्वी मैंगलोर साइड के लोग जिनका मदर टंग अक्सर तुलु होता है, वो लोग देवा में मानते हैं। देवा एक ऐसी सुपरनेचुरल स्पिरिट की तरह है जो कि वहाँ के लोगों की हमेशा से रक्षा करते आए हैं और उन्हें पूजने के लिए भूतस्थाना होता है। कहा जाता है कि लोगों को ठीक ढंग से रेस्पेक्ट देते हुए देवा को पूजना होता है, क्योंकि अगर उन्हें किसी तरह से भी ठेस पहुंच गए तो उसका अंजाम बहुत ही बुरा हो सकता है, बहुत ही बुरा। अब इसी कल्चर का पार्ट है भूता कोला, जिसमें परफॉर्मर यानी नर्तक भी बोल सकते हैं, वो तैयार होकर परफॉर्मेंस करता है और इस नृत्य के दौरान देवा उससे प्रोजेस करते हैं। इस परफॉर्मर यूजुअली एक ही फैमिली से होता है जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी करते आए हैं और इसके दौरान देवा लोगों को ब्लेस भी करते हैं। है ना इतना अमेजिंग। कुछ केसेस में भूता कोला के द्वारा देवा लोगों के पर्सनल डिस्प्यूट्स या फिर विलेज डिस्प्यूट्स को भी सॉल्व करते हैं। अब तुलुनाडु में लोग कई देवा को मानते हैं और हर एक देवा की अपनी अपनी एक कहानी होती है, जैसे कि गुलिगा, पंजुरली, कलकुरा इत्यादि। फिल्म के इनिशियल सीन में गांव वालों में से एक आदमी देवा प्रोजेस किए थे। शायद वो आदमी पहले परफॉर्मर रहा होगा और देवा उसके थ्रू ही लोगों से बात करते आ रहे हैं। ये कल्चर आज के दिन भी वहाँ पर फॉलो किया जाता है और इसकी कुछ ऐसी अमेजिंग रियल स्टोरीज है जो आप लोग सुनेंगे तो आप लोग को भरोसा ही नहीं होगा और आप लोगों के होश भी उड़ जाएंगे। बैक टू द पॉइंट, अब शायद आप लोगों को भी इस कल्चर के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी हो गई है, तो आप फिल्म की कहानी को आगे ठीक ढंग से अब समझ पाएंगे। बैक टू द मूवी, अब सन 1970 में उसी गांव में एक भूता कोला हो रहा था जहां शिवा नामक एक बच्चे के पिता परफॉर्म कर रहे थे। कोला के दौरान हम देखते हैं कि उस राजा के वंश यानी उसके बेटे का बेटा या फिर ऐसा ही कुछ रिलेशन वाला होगा, वो गांव वालों से जमीन वापस लेने की फिराक में होते हैं, जो जमीन उस राजा ने देवा के कहने पर गांव वालों को दिए थे। वो कहता है कि वो कोर्ट में जाकर सारा जमीन अपने नाम करवा लेगा और इसी पॉइंट में परफॉर्मर के अंदर देवा आ जाते हैं और वो कहते हैं कि तुम्हारे वंश के साथ शांति के लिए ये जमीन गांव वालों को मिला था, तो अगर तुम्हें जमीन चाहिए तो मिल जाएगा, लेकिन उसी के साथ तुम्हारे और तुम्हारे पूरे फैमिली की शांति खत्म हो जाएगी और तुम्हारे आने वाली पीढ़ी भी खुश नहीं रह पाएंगे। अब ये सब सुनने के बाद वो इंसान ना तो देवा को मान रहा था और ना ही उसकी बातों में ट्रस्ट कर रहा था, बल्कि वो ये तक कह देता है कि ये बातें देवा बोल रहा है या फिर परफॉर्मर बोल रहा है या फिर ये तुम गांव वालों की कोई मिलीभगत है। ये सब सुनकर देवा बहुत ही क्रोधित हो जाती है और वो कहते हैं कि तुम्हारे फैसले तो कोर्ट की सीढ़ियों में ही हो जाएंगे, और रही बात मैं देवा हूँ या परफॉर्मर, तो अगर आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी देख गया तो समझ जाना मैं परफॉर्मर हूँ, वरना देवा। ऐसे कहकर शिवा के पिता मसाल लेकर जंगल की ओर दौड़ जाता है और वहाँ वो एकदम से गायब हो जाता है। और इस दिन के बाद शिवा के पिता को किसी ने भी नहीं देखा। और रही बात उस राजा के वंश की, तो वो इंसान जो देवा पे सवाल किए थे वो सच में कोर्ट की सीढ़ियों में खून की उल्टी करके मर जाता है। यहाँ से कहानी अब सन 1990s में आती है, जहाँ शिवा अब बड़ा हो चुका है और हम उसे कमला में प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं। अब जिन्हें कमला नहीं पता, मैं उन्हें थोड़ी सी बातों में समझा देता हूँ कि ये एक तरह का खेल होता है जहाँ बफेलो रेसेस में बफेलो ओनर्स भी उसके साथ राइड करते हैं और शॉर्टेस्ट टाइम में जो भी एक डिफाइंड डिस्टेंस को कवर करता है वही विनर होता है। तो इस रेस में शिवा काफी तेजी से भागता है और जितना भी उसे ही चाहिए था, लेकिन बेईमानी करके वहां के लैंडलॉर्ड की बफेलो को जिता देता है, जिस वजह से गुस्से में शिवा लैंडलॉर्ड के लोगों से भिड़ जाता है। आखिर में लैंडलॉर्ड शिवा को ही मेडल पुरस्कार देते हैं और वो अपने आदमियों को ऐसी बेईमानी करने के कारण बहुत गुस्सा करता है। अब इस पॉइंट पर आपको फिल्म के कुछ कैरेक्टर के बारे में बता देता हूँ ताकि आगे आपको चीजें आसानी से समझ में आए। सबसे पहले तो ये शिवा है, जिसके पिता भूताकोला के वक्त 20 साल पहले गायब हुए थे, यानी शिवा की जो फैमिली है वही जनरेशन्स की इस ट्रेडिशन को कैरी करती आ रही है। नाउ ट्रेडिशन के हिसाब से शिवा को ही उस भूताकोला का परफॉर्म करना चाहिए था, लेकिन शिवा एकदम से पियक्कड़ और निकम्मा टाइप का इंसान हो गया था, इसीलिए उसका भाई गुरुवा परफॉर्म करता है। इन दोनों के माँ भी थी जो कि हमेशा शिवा और उसके दोस्तों से गुस्सा करती रहती थी। शिवा के दोस्तों में थे रामपा, बुल्ला, रच्चू, नारो इत्यादि। शिवा लीला नाम की एक लड़की को पसंद करती थी और उधर गांव की फॉरेस्ट को देखभाल करने के लिए जिसको अपॉइंट किया जाता है उसका नाम है इंस्पेक्टर मुरली, जो कि बहुत ही खतरनाक ऑफिसर होता है। लैंडलॉर्ड के बारे में हमने अभी अभी बात की है, वो राजा के ही वंश का है। खैर ये लैंडलॉर्ड तो अभी तक सही लग रहा था और उसके साथ सुधाकर नाम का भी एक व्यक्ति रहता था जिससे कमला के वक्त शिवा भिड़ गए थे। तो कहानी के वक्त हम ये जान पाते हैं कि शिवा और उसके दोस्त उस लैंडलॉर्ड का छोटा मोटा काम करते रहते थे, चाहे वो लीगल हो या फिर इलीगल, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। फॉर एग्जाम्पल, किसी जंगली सुअर को मार देना, जंगल में शिकार करना, पेड़ काटना इत्यादि। और ऐसे में लैंडलॉर्ड इन्हें कुछ पैसे दे देते थे और या फिर दारू वगैरह पिला देते थे और वो लोग भी इसी में ही खुश था।
शिवा की लाइफ सही चल रही थी, लेकिन ये नया फॉरेस्ट इंस्पेक्टर मुरली इनके नाक में दम करने लग गए थे। आई I mean mean, वो लोकल्स को पेड़ वगैरह काटने में रोकता था और वो गांव के कल्चर में बिलीव नहीं करता था और शिवा और उसकी गैंग को शिकार करते हुए रंगे हाथ पकड़ के सजा देना चाहता था। ऐसे में शिवा का सामना एक दो बार उस इंस्पेक्टर से हो भी जाते हैं और इनके बीच काफी हाथापाई भी होता है, पर हम समझ पाते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे। बेसिकली कहा जाए तो इनके बीच थोड़ी बहुत अनबन हो जाती है और सब कुछ प्रॉब्लमेटिक तब हो जाता है जब इंस्पेक्टर मुरली इस पूरे एरिया को रिजर्व फॉरेस्ट घोषित करने पर जुड़ जाता है। इस सब के दौरान हम देखते हैं कि शिवा को अपने पिता के गायब होने वाले दृश्य अपने सपने में आते हैं और वो एक बार तो उसे जंगल में एक जंगली सुअर दिखता है जो कि गरगरा जैसी आभूषण पहने हुए थे, यानी कि वो कोई नॉर्मल सुअर नहीं था। इन सब के अलावा कई बार शिवा को अपने सपने में दैवा भी दिखाई देते हैं। कुछ दिनों के बाद लीला शहर से गांव में वापस आती है और हमें पता चलता है कि वो पुलिस ट्रेनिंग वगैरह लेकर आई है। शिवा और लीला के बीच नजदीकियां बढ़ती जा रही थी और शिवा लैंडलॉर्ड से बात करके लीला को उसी जगह पर पुलिस की नौकरी लगवा देता है। अब नौकरी के पहले ही दिन इंस्पेक्टर गवर्नमेंट के ऑर्डर पे फॉरेस्ट को नापने गांव में आते हैं और वो इंक्रोचमेंट भी रिपोर्ट करने वाला था, यानी कि जिसके जिसके घर इलीगल तरीके से या फिर इलीगल एरिया में बनाए गए हैं अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट उन सब की रिपोर्ट वो सरकार को दे देगा। ऐसे में गांव वाले पुलिस से भिड़ने लगते हैं और तभी शिवा वहां पर आकर पुलिस से भिड़ जाता है। इस लड़ाई में पुलिस वाले शिवा को बांध देता है और वो लोग सुधाकर के लेबर की मदद से इंक्रोचमेंट एरिया को खोद के उसे अगली प्रोसेस के लिए मार्क कर देते हैं। अब इस घटना से गांव वाले एकदम से परेशान हो गए थे। साथ ही वो लोग लीला को भी टोन करने लगते हैं क्योंकि लीला पुलिस के साथ थी, लेकिन उसका तो आज पहला ही दिन था। एनीवेज, इस पूरे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लैंडलॉर्ड एक वकील को ले आते हैं जो कि गांव वालों की जमीन के पेपर्स वैलिडेट करेंगे और अगर पेपर्स नहीं है तो फिर उनका पेपर्स बनवा देंगे अकॉर्डिंग टू वो कहाँ रह रहे हैं। वकील एक एक करके सबके पेपर्स में अंगूठा लगवाते हैं क्योंकि गांव वाले जो थे वो इतने पढ़े लिखे नहीं थे और उधर इंस्पेक्टर भी जोरों शोरों से अपना काम में लग गया था। ऐसे में शिवा और उसके दोस्त इंस्पेक्टर से पंगा लेने लग जाता है, मतलब कि वो लोग शिकार करते हैं और अब पहले से भी ज्यादा पेड़ काटने लग जाते हैं ताकि इन सब से इस इंस्पेक्टर का ट्रांसफर हो जाए। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कभी-कभी शिवा सुधाकर और लैंडलॉर्ड के लोगों से भी भिड़ जाता था।
लेकिन लैंडलॉर्ड का शिवा के साथ कुछ अलग ही प्रेम था, क्योंकि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में वो शिवा को एज ए गार्ड ले जाते थे और इन जनरली लैंडलॉर्ड शिवा के प्रति काफी अच्छा बिहेव करता था, लाइक उसे पैसा देना, दारू पिलाना इत्यादि। तो एक रात शिवा और उसके दोस्त किसी बड़े से पेड़ को चिपकर से काट रहे थे, तभी सुधाकर पुलिस को उन लोगों का लोकेशन बता देते हैं। पुलिस फौरन वहां पहुंच जाता है और हड़बड़ी में वो बड़ा सा एक पेड़ पुलिस की गाड़ी में गिर जाता है, जिससे उस जीप में बैठे सभी लोग घायल हो जाते हैं। इस घटना के बाद शिवा पे अटेम्प्ट टू मर्डर का चार्जेस लग गया था और वो अपने दोस्तों के साथ पुलिस से बचने के लिए जंगल में छिपकर रहने लगा था। उधर पुलिस शिवा और उसके दोस्तों को हर जगह ढूंढ रहे थे और इसीलिए शिवा को छिप छुप कर गांव में आना पड़ता था। ऐसे ही वो एक बार शिवा लीला से मिलने के लिए आता है तो वो वहाँ पुलिस वालों के हाथों पकड़ा जाता है और ऐसे में उसे और उसके साथियों को पुलिस लोग जेल भेज देते हैं। अब उस रात गुरुवा लैंडलॉर्ड को फोन करके सब कुछ ठीक करने के लिए कहते हैं और लैंडलॉर्ड कहता है कि वो सब कुछ ठीक कर देगा, लेकिन आने वाले समय में चीजें और ज्यादा खराब हो रही थी। शिवा और उसके दोस्त अब जेल में ही थे और पुलिस अब भी पूरे एरिया को रिजर्व घोषित करने में तुली हुई थी। तो एक दिन लैंडलॉर्ड अपनी जीप में कहीं जा रहा होता है, जब रास्ते में उसे गुरुवा दिखता है। लैंडलॉर्ड गुरुवा को अपने जीप में बिठा लेता है और वो एक जगह ले जाकर गुरुवा से कहता है कि कैसे ये पूरा जमीन उसका है और गुरुवा चाहे तो पाँच एकड़ जमीन देगा। बस गुरुवा को अपने परफॉर्मेंस के टाइम ये बोलना है कि गांव वाले सारा जमीन लैंडलॉर्ड को दे दे। यहाँ हमें लैंडलॉर्ड का असली खेल समझ में आ जाता है और गुरु का ऐसा करने से साफ मना कर देते हैं। गुरु का कहता है कि देवा कभी भी ऐसा होने नहीं देगा और ये सुनकर लैंडलॉर्ड गुरुवा को ही मार डालता है। फिर वो सुधाकर की मदद से गुरुवा की लाश को गांव में ठीक वही जगह छोड़ देता है जहां भूता कोला हुआ करता था। अगली सुबह गांव वाले गुरुवा को मृत पाकर बहुत परेशान होते हैं और तभी लैंडलॉर्ड गांव वालों के पास आकर शोक प्रकाश करने लगता है, मानो कि जैसे उसे कुछ पता ही ना हो कि गुरुवा को किसने मारा। उसी तरफ इंस्पेक्टर को पता चलता है कि लैंडलॉर्ड ने अपनी वकील की मदद से गांव वालों से पूरा जमीन अपने नाम करवा लिया है और अब लीगली बाय पेपर्स सब कुछ लैंडलॉर्ड का हो चुका है, यानी कि गांव वाले पढ़े लिखे नहीं थे, इसीलिए लैंडलॉर्ड ने अपनी वकील की मदद से इस भोले गांव वालों का जमीन को इलीगली हड़प लिया था। ऐसे में इंस्पेक्टर डिसाइड करता है कि वो गांव वालों की मदद करेगा और इस पॉइंट पे हम समझ पाते हैं कि इंस्पेक्टर कोई भी बुरा इंसान नहीं था, हमें उसे गलत समझ रहे थे, बल्कि वो बस फॉरेस्ट को बचाना चाहता था, चाहे उसके लिए उसे किसी भी कंडीशन में जाना पड़े। इसके बाद गांव वाले गुरुवा की मौत की खबर शिवा तक पहुंचाते हैं और अब उसके बाद पता लगता है कि शिवा एकदम से टूट जाते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं, जिस दिन गुरुवा को लैंडलॉर्ड ने मारा था उसी रात शिवा को एक सपना आया था जिसमें गुरुवा देवा के रूप में उसके सामने रो रहा था।
अब लैंडलॉर्ड को पता लगता है कि इंस्पेक्टर शायद उसके काम में टांग अड़ाएगा, इसीलिए वो शिवा को जेल से चुरा कर उसे कहता है कि गुरुवा को इंस्पेक्टर मुरली ने ही मारा है। ये सुनकर शिवा तुरंत ही लोहार के पास अपनी तलवार धार करने के लिए जाते हैं ताकि वो उस इंस्पेक्टर मुरली को मार सके। लेकिन वहाँ लोहार शिवा को बताते हैं कि जिस दिन गुरुवा की मौत हुई उस दिन गुरुवा को जीप में लैंडलॉर्ड के साथ कहीं जाते हुए देखा था और वापस आते टाइम लैंडलॉर्ड बस अकेला ही था, यानी कि गुरुवा को लैंडलॉर्ड ने ही मारा है और वो झूठ बोल रहा है कि गुरुवा को इंस्पेक्टर मुरली ने मारा है। शिवा इस टाइम पे नशे की हालत में था, लेकिन वो भी ये बात समझने लग जाता है और इस बात का कंफर्मेशन तब मिल जाती है जब लैंडलॉर्ड के आदमी शिवा को ही मारने की कोशिश करते हैं। इस लड़ाई में शिवा उन पर भारी पड़ता है और लड़ाई के बाद वो लैंडलॉर्ड को उसके घर पर जाकर धमकाता है। इसके बाद शिवा अपने गांव की तरफ बाइक से आगे बढ़ते हैं, तभी रास्ते में उसे देवा दिखाई देता है जिससे शिवा का एक्सीडेंट होता है। शिवा एक मशाल लेकर जंगल में जाता है जहां उसे फिर से वही गहनों वाला सुअर दिखता है और उसके पीछा करते करते शिवा ठीक उसी जगह पर आ पहुंचता है जहां उसका पिताजी गायब हुए थे। यहाँ शिवा को देवा की आवाज सुनाई देता है जो कि उसकी मार्गदर्शन करता है। ये सब के बाद शिवा गांव पहुंचते हैं जहां वो एकदम से शांत सा था और वो गांव वालों को बता देता है कि गुरुवा को लैंडलॉर्ड ने ही मारा था। वहाँ इंस्पेक्टर भी होता है जो गांव वालों को समझा रहा होता है कि अगर जमीन को रिजर्व फॉरेस्ट घोषित कर दिया जाए तो ये लैंडलॉर्ड का भी नहीं हो पाएगा। उसके बाद कोर्ट में अर्जी देकर गांव वाले यहाँ रह सकते हैं, यानी कि भले ही ये जमीन उनका नहीं हो पाएगा लेकिन वो यहाँ पर रह पाएंगे एंड मोस्टली लैंडलॉर्ड का इस पे कोई हक नहीं रहेगा। दूसरी तरफ लैंडलॉर्ड डिसाइड करता है कि वो अपने आदमियों की मदद से पूरे गांव को खत्म कर देगा और इसीलिए वो कई लोगों के साथ यहाँ आकर गांव वालों पर हमला कर देता है। जवाब में गांव वालों भी लैंडलॉर्ड के आदमियों के साथ लड़ते हैं। गांव वालों के साथ साथ शिवा और इंस्पेक्टर दोनों ही थे। यहाँ काफी घमासान लड़ाई होती है जहाँ पे दोनों साइड के कई लोग मारे जाते हैं और कई लोग घायल भी होते हैं और वो शैतान लैंडलॉर्ड ये सब दूर से एंजॉय कर रहा था। इस भयानक हतापाई में शिवा के दोस्त बुल्ला मारा जाता है और लड़ाई में एक पॉइंट आता है जब सुधाकर भी लैंडलॉर्ड के खिलाफ हो जाता है। एंड थ्रू आउट द मूवी हम देखते हैं कि सुधाकर भले ही बुरा आदमी था लेकिन उसको बहुत ज्यादा बुरा काम करने में थोड़ा सा अजीब लगता था और एंड में वो आखिर पलट ही गया, लेकिन इसके परिणाम ये हुआ कि लैंडलॉर्ड ने सुधाकर को ही मार डाला। शिवा लड़ते हुए लैंडलॉर्ड की तरफ बढ़ता है लेकिन लैंडलॉर्ड के एक डेंजर आदमी शिवा की गर्दन पकड़कर उसे हवा में लटका देता है। ऐसे में शिवा का शरीर शांत हो जाता है, जहां पर एज ए व्यूअर हमें लगता है कि शिवा मर गया।
शिवा की मौत के साथ लैंडलॉर्ड अपनी जीत घोषित करता है और वो गांव वालों को उल्टी सीधी बातें बोलना शुरू कर देता है। तभी हम देखते हैं कि देवा शिवा के पास आकर चिल्लाते हैं और इसी के साथ शिवा अचानक से उठकर खड़ा हो जाता है। लेकिन शिवा अब नॉर्मल इंसान नहीं था, बल्कि पूरी तरह से प्रोजेस था। जी हाँ, उसे देखकर क्लियर हो गया था कि उसके अंदर गुनिगा आ चुका है और वो एक एक करके लैंडलॉर्ड के सभी लोगों को मार गिराते हैं। फिर शिवा के थ्रू गुनिगा देवा लैंडलॉर्ड से कहता है कि तुम इतना पाप जो किए हो तो तुम्हें क्या लगा कि तुम बच जाओगे? पंजुरली देवा शायद तुम्हें माफ कर दे, लेकिन मैं नहीं करूंगा। तुम्हारे खून से यहाँ के मिट्टी को सिरसा जाएगा। और ऐसा कहने के बाद वो लैंडलॉर्ड को भी मार देते हैं। और दोस्तों, ये जो एंडिंग सीन होता है ना, ये देखकर आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अब यहाँ से कहानी कुछ दिनों के बाद की दिखाई जाती है, जहां हम शिवा को भूता कोला करते हुए देखते हैं और वो उस इंस्पेक्टर और बाकी गांव वालों को यहाँ के बाहर सौंपते हैं। यहाँ लीला प्रेग्नेंट थी, जिसका मतलब लीला के पेट में शिवा का बच्चा था। एंड उसके बाद शिवा ठीक अपने पिता की तरह एक मसाल लेकर जंगल में भाग जाता है। तभी हम देखते हैं कि शिवा के अंदर आए देवा और पिता के अंदर आए देवा एक दूसरे को ग्रीट करते हैं और वो दोनों एकदम से गायब हो जाते हैं, यानी कि शिवा भी उस दिन के बाद से गायब हो गया और उसे किसी ने नहीं देखा। मतलब कि शिवा लड़ाई के टाइम पर ही मर चुका था, उसे बस एक्स्ट्रा जिंदगी कुछ देर के लिए देवा ने उसे दिए थे ताकि वो अपना काम पूरा कर सके। क्रेडिट सीन में शिवा के बेटे थोड़ा बड़ा हो चुका था और उसे शिवा के दोस्त उसकी कहानी सुना रहे होते हैं और इसी के साथ इस मूवी की यहाँ पर दी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, है ना ये एक अमेजिंग ऑस्कर नॉमिनेटेड मूवी। आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं एक और नई एडवेंचर थ्रिलर मूवी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।